Welcome back friends, कैसे हो आप लोग। और आज के वीडियो में हम लोग ऑक्सफोर्ड करंट इंग्लिश ट्रांसलेशन की एक्सरसाइज 60 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नंबर वन में हमारा दिया गया राम का भाई अच्छा है। हम एक तरफ से सेंटेंस को बनाते जाएंगे। राम का भाई मतलब राम्स, राम्स ब्रदर, राम्स ब्रदर, ठीक है। अच्छा है इज गुड, ठीक है जी। उसके आगे हम, अ, जो है कोमा लगा देंगे, लेकिन बट राज की बहन, राज पोस्ट ऑफिस एस लगा देंगे, सिस्टर, ठीक है। अच्छी नहीं है लिखेंगे is not good, is not good, ठीक है जी। अगला देखिए, अगला है इस नदी का पानी। क्या कहा जा रहा है? इस नदी का पानी। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे the water of, the water of this river was not good, was not good because यह गंदा था, लिखेंगे इट वॉज डर्टी, ठीक है जी। अगला हमारा है क्या पटना की जलवायु लाभदायक नहीं है। क्या पटना की जलवायु लाभदायक नहीं है, लिखेंगे is the climate, climate of Patna, the is the climate of Patna useful, not useful, not useful, ठीक है, क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। अगला देखिए, अगला है हमारा पटना की जलवायु अच्छी है, लिखेंगे the climate, climate of Patna, Patna good, the climate of Patna good. अगला देखिए सीता की सुंदरता, सीता की सुंदरता, तो लिखेंगे the beauty, the beauty of Sita, Sita की सुंदरता, द ब्यूटी ऑफ सीता, ठीक है, इज चांद, यहां पर लिखल था चांद की सुंदरता के बराबर है, लिखेंगे is equal, equal to the beauty, beauty of the moon.
ठीक है, क्या कह रहा है? सीता की सुंदरता चाँद की सुंदरता के बराबर है। The beauty of Sita, Sita की सुंदरता इज इक्वल टू बराबर है the beauty of the moon, चाँद के सुंदरता से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए हमारा सिक्स नंबर में है, भारत का भविष्य स्पष्ट नहीं था। भारत का भविष्य स्पष्ट नहीं था। पहले हम इसे बनाएँगे, लिखेंगे the future, the future of India, the future of India was not, was not clear, clear. ठीक है, क्योंकि because, because Bharat गुलाम था, लिखेंगे India was, India was, India was slave, India was slave, S L A V E, slave. अगला देखिए, परंतु अब भारत का भविष्य स्पष्ट है। बट, बट नाउ, अब the future of India, the future of India, the future of India is clear. ठीक है जी। अगला देखिए, भारत के लोग सक्रिय हैं, भारत के लोग सक्रिय हैं, लिखेंगे the, the people of India, the people of India are active. ठीक है, फुल स्टॉप दे देंगे, पर हम फुल स्टॉप देंगे। अगला है, मोहन का दोस्त एक एमपी का दोस्त था। मोहन का दोस्त एक एमपी का दोस्त था, लिखेंगे Mohan's friend, Mohan's friend, Mohan's friend was the friend of an MP. ठीक है, अगला देखिए, बच्चों का विकास स्पष्ट नहीं था, लिखेंगे the development, the development, development of the children, children was not clear. ठीक है जी। अगला है, क्या पुस्तक की कीमत अधिक नहीं है, लिखेंगे is the price of the book, Price of the book is, sorry not यहाँ पर लगाएँगे, नॉट हाई, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। आगे बढ़ें, अगला देखिए हमारा जो ट्वेल्व नंबर में है वो है नहीं, लिखेंगे नो, पुस्तक की कीमत अधिक नहीं है। The price, the price of the book not is not high, is not high, is not high, क्योंकि because, because यह एक उपयोगी पुस्तक है। लिखेंगे this is a useful, useful book, ठीक है। अगला देखिए, उसका विचार सही था, लिखेंगे his idea, his idea was right, his idea was right, लेकिन बट मैं गलत था, I was wrong, ठीक है। अगला देखिए, क्या यह तुम्हारा है, लिखेंगे is this yours, is this yours. अगला देखिए, क्या एक एमएलए का बेटा एक एमएलए बनेगा, क्या एमएलए के बेटा एक एमएलए बनेगा, लिखेंगे will, will the son of an MLA, MLA be an MLA, MLA, ठीक है। अगला देखिए, यह निश्चित नहीं है, यह निश्चित नहीं है, लिखेंगे it is not certain, C R T A I N, certain, ठीक है। तो अगला है हमारा, कैसे एक एमएलए का बेटा एक एमपी बनेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा भी आप लोगों को इको भी आ रहा होगा, सॉरी फॉर that, लेकिन अभी जो है मैं, अ, दूसरे दिन ये वीडियो फिर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और पिछले वाला जो था वो कुछ माइक का इशू आ गया था, तो इसलिए हमें ये फिर से बनाना पड़ रहा है, ठीक है। और अभी मैं अपने पर्सनल रूम के अंदर हूँ और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा सा इको आएगा तो सॉरी फॉर that. चलिए तो हम बनाते हैं, क्या करा है, कैसे लिखेंगे हाउ, हाउ. अब आगे में हम देखेंगे गागे गी का यूज हो रहा है तो हम लिखेंगे will, how will MLA का बेटा, तो हम लिखेंगे the son of, the son of an MLA, MLA ठीक है, क्या करा है, the son of N M L A मतलब एम एल ए का बेटा, बी मतलब बिकम बनेगा एन एम पी, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। अगला देखिए, इस पुस्तक का रंग सफेद क्यों है, लिखेंगे why, why is the colour, C O L O U R भी हम देख लिख सकते हैं, of this book white, W H I T white, question mark. अगला देखिए, यह सफ़ेद है, लिखेंगे it is white, it is white, it is white, क्योंकि because यह सच्चाई का प्रतीक है, लिखेंगे it is, it is the symbol, symbol of truthfulness, तो हम लिखेंगे T R U T H F U double L N E double S, truthfulness, ठीक है, क्वेश्चन मार्क इसमें नहीं होगा, इसमें हम फुल स्टॉप लगाएंगे। अगला देखिए, राम का दोस्त ईमानदार था, लिखेंगे Ram's friend, Ram's friend, Ram's friend was honest, ठीक है जी, परंतु बट उसके दोस्त का दोस्त, क्या कह रहा है, उसके दोस्त का दोस्त, हम लिखेंगे the friend, the friend of his, मतलब उसके दोस्त, फ्रेंड, क्या कह रहा है, the friend of his friend, उसके दोस्त के दोस्त, बेईमान, तो वॉज डिसऑनेस्ट, ठीक है। अगला देखिए, तुम क्यों थके हो, लिखेंगे why, why are you tired, T I R E D tired, ठीक है। अगला देखिए, तुम्हारा भाई कब तैयार था, लिखेंगे when, when was your brother, when was your brother ready, ठीक है जी। हम आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए हमारा 23 में है, आप धनी क्यों नहीं रहेंगे, लिखेंगे why, will you not be rich ठीक है? अगला है, मैं समय के फैसले के लिए तैयार रहूँगा। लिखेंगे I shall be ready for the decision of the क्या करा है? समय के फैसले डिसीज़न ऑफ़ द टाइम हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप ऐसे ही आगे भी एक्सरसाइजेज बनाना चाहते हैं और इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।